आज का मेरा टॉपिक चैप्टर नंबर 17 में Photoelectric Effect से रिलेटेड है। अब Photoelectric Effect क्या होता है, थोड़ा सा मैं आपको इसके बारे में ब्रीफ कर दूं कि Photoelectric Effect है क्या। मेरे पास एक मेटल मौजूद, इस मेटल के ऊपर अगर मैं फोटोन को स्ट्राइक करूं, इस मेटल के ऊपर मैंने फोटोन यानी लाइट को स्ट्राइक किया। आज के बाद से कभी भी आप किसी मेटल पे फोटोन को स्ट्राइक करो यानी लाइट को स्ट्राइक करो और वहां से इलेक्ट्रॉन एमिट हो, वहां से इलेक्ट्रॉन निकल के जाए, तो इस फिनोमिना को आप बोलोगे बेटा Photoelectric Effect. फोटो का मतलब लाइट है, इलेक्ट्रिक का मतलब इलेक्ट्रॉन है, तो इस फिनोमिना का नाम आपने रखा Photoelectric Effect. अब एमसीक्यू नंबर 1 पढ़ते हैं। When light of suitable frequency falls on a metal surface and electrons are emitted from the surface, this effect is called as photoelectric effect. तो करेक्ट आंसर मुझे मिल जाएगा ऑप्शन नंबर सी। एमसीक्यू नंबर 1 के बाद एमसीक्यू नंबर 2। एमसीक्यू नंबर 2 में आपसे कहा minimum light frequency required for photoelectric effect is called dash. तो बेटा याद होगा मैं आपको ये बात सिखा चुका हूँ, इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए कम से कम जो फ्रिक्वेंसी चाहिए, मिनिमम फ्रिक्वेंसी इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए कम से कम जो फ्रिक्वेंसी चाहिए बेटा, उस फ्रिक्वेंसी को आप बोलते हो थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी। वो फ्रिक्वेंसी कहलाती है थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी। तो ये मेरे पास, अच्छा थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी को किस वैल्यू से लिखते, किस सिंबल से लिखते हो? थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी को लिखते हो म्यू नॉट से। ये बात भी आप तमाम लोग याद रखिएगा, आगे चल के आपकी हेल्प करेगा। एमसीक्यू नंबर 2 के बाद एमसीक्यू नंबर 3 की तरफ मैं आपके पास आता हूँ। एमसीक्यू नंबर 3 में आपसे क्या कहा? एमसीक्यू नंबर 3 में उसने कहा if the frequency of the light causing photo photoelectric emission is doubled, आपने फ्रिक्वेंसी को डबल कर दिया, the kinetic energy of photoelectrons will be dash. बेटा आप तमाम लोगों ने एनर्जी का फॉर्मूला पढ़ा है, E is equal to H mu, ये एनर्जी का फॉर्मूला है। इस फॉर्मूले के मुताबिक आपकी एनर्जी और फ्रिक्वेंसी का आपस में रिलेशन कैसा है? Direct relation. अब उसने कहा भाई मैंने फ्रिक्वेंसी को डबल कर दिया, यानी जहां म्यू है वहां पे आपने 2 म्यू कर दिया, फ्रिक्वेंसी को डबल कर दिया, तो जो एनर्जी है, जो काइनेटिक एनर्जी की बात कर रहा है, वो काइनेटिक एनर्जी भी क्या हो जाएगी? डबल हो जाएगी। यानी अगर आप फ्रिक्वेंसी को डबल करोगे तो जो आपकी काइनेटिक एनर्जी है बेटा, वो काइनेटिक एनर्जी भी क्या हो जाएगी? डबल हो जाएगी। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? तो आप बोलेंगे सर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी डबल। अब यही एमसीक्यू में बोलूं भाई मैंने फ्रिक्वेंसी को 4 टाइम्स कर दिया, तो आप बोलेंगे सर काइनेटिक एनर्जी भी कितना टाइम्स हो जाएगी? 4 टाइम्स हो जाएगी। तो correct answer option number C मेरे पास था। MCQ number 4, the photon is a particle which has dash. बेटा फोटोन ऐसा पार्टिकल है जिसके पास ना ही कोई रेस्ट मास है और ना ही कोई चार्ज। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट जवाब है। ये तो आप फोटोन के बारे में आपके पास कुछ बेसिक्स हैं जो आपको याद करने पड़ेंगे कि भाई फोटोन ऐसी चीज है जिसका ना ही कोई रेस्ट मास है और ना ही कोई इसका चार्ज होता है। करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका। एमसीक्यू नंबर 4 के बाद आगे बढ़ते हैं एमसीक्यू नंबर 5 की तरफ।
एमसीक्यू नंबर फाइव में आपसे कहा when the frequency of the incident radiation is doubled, आपने फ्रिक्वेंसी को डबल कर दिया, above threshold frequency the velocity of photoelectrons will be dash. अब आप देखो थोड़ी देर मैंने मैंने पढ़ाया था एनर्जी का फॉर्मूला है E is equal to H mu. अब उसने आपसे कहा कि आपने फ्रिक्वेंसी को डबल कर दिया, यानी जहाँ म्यू नजर आ रहा है वहां पे आपने कर दिया टू म्यू, तो जो एनर्जी नजर आ रही है जिसको आप काइनेटिक एनर्जी बोल रहे हो, तो काइनेटिक एनर्जी बेटा मेरे पास कितनी हो जाएगी, डबल हो जाएगी। काइनेटिक एनर्जी के बारे में लिखा कि भाई काइनेटिक एनर्जी जो है वो काइनेटिक एनर्जी भी क्या हो जाएगी, डबल हो जाएगी। लेकिन उसने काइनेटिक एनर्जी के बारे में नहीं कहा, उसने वेलोसिटी के बारे में कहा है। अब देखो काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला क्या है, काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला है हाफ एम वी स्क्वायर। मसला क्या है यहाँ पे, छोटी सी एक बात को आपको समझने वाली। देखो फ्रिक्वेंसी और एनर्जी पे कोई पावर नहीं आ रही, यानी जितनी फ्रिक्वेंसी बढ़ाओगे उतनी एनर्जी बढ़ेगी। लेकिन यहाँ देखो, यहाँ काइनेटिक एनर्जी और वेलोसिटी पे पावर में डिफरेंट है। काइनेटिक एनर्जी की पावर वन नजर आ रही है, यानी कुछ नहीं होती पावर तो वन होती है, और वेलोसिटी पे जो चीज नजर आ रही है वो है मेरे पास कौन, स्क्वायर नजर आ रहा है, यानी वेलोसिटी पे स्क्वायर है। अब आप देखो अगर काइनेटिक एनर्जी के साथ टू लगाते हो तो वेलोसिटी के साथ अगर आप टू लगा दोगे, मैं इसको चलो अलग से भी लिख के दिखा देता हूँ ताकि ये थोड़ी सी डेप्थ वाली बात है, मैं डायरेक्ट इसका आंसर बताना चाह रहा हूँ आपको। देखो अगर मैं काइनेटिक एनर्जी के साथ टू लगा दूं और वेलोसिटी के साथ भी टू लगा दूं तो ये तो टू we बन जाएगा, और टू we का स्क्वायर करोगे तो टू का स्क्वायर क्या हो जाएगा, टू का स्क्वायर हो जाएगा मेरे पास फोर। अब इक्वेशन, इक्वेशन तो डिसबैलेंस हो गई ना बेटा, कि टू काइनेटिक काइनेटिक एनर्जी पे टू का इजाफा किया और राइट पे भी अगर वेलोसिटी के साथ टू लगाओगे, टू का स्क्वायर करोगे तो राइट पे फोर आ जाएगा। बात समझ रहे हो मेरी बात के मैं बात समझाना क्या चाह रहा हूँ आपको? तो आपकी इक्वेशन डिसबैलेंस कहलाएगी, इसलिए आप वेलोसिटी के साथ टू नहीं लगाओगे बल्कि वेलोसिटी के साथ अंडर रूट टू लगाओगे। अब जरा अपनी नॉलेज को इस्तेमाल करो, बेसिक नॉलेज सेकंड ईयर के स्टूडेंट हो इतनी तो मैथ्स आती होगी आपको। बेटा अंडर रूट टू का स्क्वायर करोगे तो सिर्फ कौन आएगा, आप बोलेंगे सर अंडर रूट टू का स्क्वायर करेंगे तो सिर्फ टू आएगा। अब देखो इक्वेशन बैलेंस हो रही है कि काइनेटिक एनर्जी के साथ भी टू आ रहा है और वेलोसिटी के साथ अंडर रूट टू आ रहा है, और जब स्क्वायर कर रहे हो तो राइट साइड पे भी टू आ रहा है, लेफ्ट पे भी टू आ रहा है, राइट पे भी टू आ रहा है, इक्वेशन को फुली सेटिस्फाई कर रहा है और आपकी वैल्यू बिल्कुल करेक्ट रहेगी। यानी वेलोसिटी बढ़ेगी तो सही, वेलोसिटी बढ़ेगी लेकिन डबल नहीं होगी बल्कि अंडर रूट टू टाइम्स होगी। अब देखो आप जज्बाती होकर क्या करते हो कि भाई अगर फ्रिक्वेंसी आपने डबल करी तो वेलोसिटी भी डबल हो जाएगी, ये बात गलत है, ये करेक्ट रॉन्ग एमसीक्यू है, यानी वेलोसिटी डबल नहीं होगी, वेलोसिटी बढ़ेगी लेकिन कितनी बढ़ेगी, अंडर रूट टू टाइम्स बढ़ेगी। अब अंडर रूट टू टाइम्स का कोई ऑप्शन तो नजर नहीं आ रहा, तो correct answer option number D हो जाएगा, यानी इंक्रीज होगी, बढ़ेगी। अब कितनी बढ़ेगी, आपसे बोले ना कितनी बढ़ेगी, तो आप फिर करेक्ट आंसर लगाओगे कि भाई वेलोसिटी बढ़ेगी लेकिन अंडर रूट टू टाइम्स बढ़ेगी। तो मेरे ख्याल में अभी एमसीक्यू आपके याद रहेगा कि किस तरीके से इसको सॉल्व करेंगे। एमसीक्यू नंबर फाइव के बाद MCQ number six, X-ray is the reverse phenomena of dash, reverse process of dash. बेटा एक्सरे में क्या होता है, एक्सरे में मेरे पास एक मेटल होता है, इस मेटल के ऊपर इलेक्ट्रॉन को स्ट्राइक करते हो, यानी इस मेटल के ऊपर इलेक्ट्रॉन, जब इससे इलेक्ट्रॉन टकराते हैं तो यहाँ से फोटोन निकलता है, ये एक्सरे कहलाता है। और Photoelectric Effect में क्या हो रहा था, इलेक्ट्रॉन को स्ट्राइक किया तो फोटोन निकले। ये देखो ना, मैंने फिर सबसे पहले एमसीक्यू में समझाया कि फोटोन को स्ट्राइक किया तो इलेक्ट्रॉन निकले, ये आपके पास कहलाता है Photoelectric Effect. और अगर इलेक्ट्रॉन को स्ट्राइक करो फोटोन निकले तो ये एक्सरे कहला रहा है। तो एक्सरे किसका रिवर्स है, तो आप बोलेंगे सर एक्सरे रिवर्स है Photoelectric Effect का, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। दोनों एक दूसरे के अपोजिट है। एमसीक्यू नंबर 6 के बाद MCQ number 7, in photoelectric effect the kinetic energy of the electron is directly proportional to the dash of the incident light. तो बेटा फ्रीक्वेंसी से डायरेक्ट रिलेशन है, क्योंकि एनर्जी की बात कर रहे हैं ना आपसे, और एनर्जी का फॉर्मूला पढ़कर आए वो E is equal to H mu. जितनी ज्यादा फ्रीक्वेंसी बढ़ाओगे उतनी ज्यादा क्या बढ़ेगी, एनर्जी बढ़ेगी। तो आपकी जो एनर्जी है उसका डायरेक्ट रिलेशन फ्रीक्वेंसी। जैसे एनर्जी का ये भी तो फॉर्मूला होता है E is equal to H C upon lambda. अब अगर वेवलेंथ से बात करोगे तो बेटा वेवलेंथ से इनवर्स रिलेशन है, यानी वेवलेंथ कम करोगे तो एनर्जी बढ़ेगी। अब क्योंकि उसने डायरेक्ट रिलेशन की बात करी तो डायरेक्ट रिलेशन की बात करोगे तो फ्रीक्वेंसी होगा, और इनवर्स रिलेशन की बात करोगे तो वेवलेंथ होगा। एमसीक्यू नंबर 7 के बाद एमसीक्यू नंबर 8। एमसीक्यू नंबर 8 में आपसे कहा the speed of the photon, photon क्योंकि मेरे पास बेटा लाइट है, ट्रीट करते हो उसको एज अ लाइट, तो इसकी वेलोसिटी भी इक्वल होगी, equal to the speed of light, speed of light के बराबर होगी। एमसीक्यू नंबर 8 तो बड़ा आसान सा था। एमसीक्यू नंबर 8 के बाद MCQ number 9, the amount of energy required to eject photoelectron from the metal surface is called dash. ये बात मैंने आपको बताई है कि इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए कम से कम जो एनर्जी चाहिए, मिनिमम एनर्जी, इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए कम से कम जो एनर्जी चाहिए बेटा वो एनर्जी कहलाती है वर्क फंक्शन। थोड़ी देर पहले मैंने बताया था कम से कम फ्रीक्वेंसी, तो इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए कम से कम जो फ्रीक्वेंसी चाहिए वो तो कहलाती है मेरे पास थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी, और इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए कम से कम जो एनर्जी चाहिए वो एनर्जी कहलाता है मेरे पास वर्क फंक्शन। और बेटा वर्क फंक्शन को आप लिखते हो फाई नॉट से, ये इसका, ये इसका सिंबल है वर्क फंक्शन का। अच्छा, वर्क फंक्शन का मैं फॉर्मूला भी आपको बेटा हाथ के हाथ पढ़ा दूं। वर्क फंक्शन का फॉर्मूला होता है phi naught is equal to H mu naught. तमाम लोगों ने टॉपिक बड़े अच्छे से डेप्थ में पढ़ा हुआ है, मैंने भी टॉपिक आप लोगों को पढ़ाया तो आप लोगों को याद होगा। Phi naught is equal to H mu naught, ये फाई नॉट कहला रहा है मेरे पास वर्क फंक्शन। हाईलाइट कर देता हूँ उसको ताकि इस तरह का कोई numerical आ जाए तो आप कर सको। फाई नॉट कहला रहा है वर्क फंक्शन, जबकि म्यू नॉट कहला रहा है मेरे पास थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी। एमसीक्यू नंबर 9 के बाद एमसीक्यू नंबर 10 पे आते हैं। Photoelectric effect was explain on quantum theory by dash. बेटा Photoelectric Effect को जिस साइंटिस्ट ने एक्सप्लेन किया था on the basis of quantum theory वो आइंस्टाइन था। इसी बेस पे आइंस्टाइन को नोबेल प्राइज भी मिला था Photoelectric Effect की बेस पर ही, यानी उसने एक्सप्लेन किया था on the basis of quantum theory, इस बेस पे आइंस्टाइन को नोबेल प्राइज भी मिला। तो correct answer option number A.
MCQ number 11, the maximum kinetic energy of the electron emitted from the metal surface depend upon dash. तो आप बोलेंगे सर काइनेटिक एनर्जी, फिर वो एनर्जी की बात कर रहे हैं। आप लोगों ने एनर्जी का फॉर्मूला पढ़ा है, E is equal to H mu. Frequency जितनी ज्यादा फ्रिक्वेंसी बढ़ाओगे उतनी ज्यादा एनर्जी बढ़ेगी, यानी आपकी जो एनर्जी है बेटा वो फ्रिक्वेंसी पे डिपेंड करती है। Correct answer option number A हो जाएगा, the frequency of the incident light. MCQ number 11 के बाद MCQ number 12, photoelectric effect is obtained most conveniently with dash light, visible light, infrared light, ultraviolet light या रेडियो वेव्स। करेक्ट आंसर इसका बेटा है मेरे पास अल्ट्रावायलेट लाइट, यानी अल्ट्रावायलेट रीजन पे Photoelectric Effect आपका मतलब सबसे ज्यादा जो इफेक्टिव है वो अल्ट्रावायलेट रीजन में। अब अल्ट्रावायलेट रीजन क्या होता है आप लोगों ने पढ़ा होगा, एक तो होती है मेरे पास विजिबल लाइट, विजिबल लाइट की वेवलेंथ होती है 4000 एंगस्ट्रॉम से लेकर 7000 एंगस्ट्रॉम। इससे कम वेवलेंथ पे आते हो तो अल्ट्रावायलेट होती है, कम वेवलेंथ पे आओगे तो अल्ट्रावायलेट, और अगर ज्यादा वेवलेंथ पे जाओगे बेटा तो वो कहलाती है मेरे पास इंफ्रारेड, यानी कम वेवलेंथ पे तो अल्ट्रावायलेट, ज्यादा पे जाओगे तो इंफ्रारेड। अब जो आपका Photoelectric Effect जो सबसे ज्यादा जो एफिशिएंट है वो आपके पास अल्ट्रावायलेट लाइट के ऊपर है। एमसीक्यू नंबर 12 के बाद MCQ number 13, in photoelectric effect the work function is dash. देखो वर्क फंक्शन होता है इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए कम से कम एनर्जी, तो हर मटेरियल के लिए अलग अलग होता है। Correct answer option number B होगा, डिफरेंट फॉर डिफरेंट मेटल। कुछ का वर्क फंक्शन कम होता है, कुछ किस, किसी मेटल से इलेक्ट्रॉन आसानी से निकल जाते हैं, किसी से इलेक्ट्रॉन मुश्किल से निकलते हैं, तो डिफरेंट है डिफरेंट मेटल्स के लिए। एमसीक्यू नंबर 13 के बाद MCQ number 14, the number of electrons ejected when falls on metal surface is directly proportional dash. देखो उसने अब एनर्जी की बात नहीं करी, अब उसने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन की बात करी। तो बेटा नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन के बारे में ये आपने क्योंकि Photoelectric Effect की थ्योरी को याद किया हो तो बात याद होगी कि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन का डायरेक्ट रिलेशन होता है बेटा इंटेंसिटी ऑफ फोटॉन से। इंटेंसिटी ऑफ फोटॉन, जितने ज्यादा आप फोटॉन की तादाद बढ़ाओगे उतने ज्यादा इलेक्ट्रॉन, जाहिर सी बात है ना, जितने ज्यादा आप फोटॉन स्ट्राइक करोगे, जितने ज्यादा फोटॉन की तादाद बढ़ाओगे उतने ज्यादा नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बढ़ेंगे, इलेक्ट्रॉन की तादाद बढ़ेगी। तो correct answer option number A हो जाएगा। बेटा गलती नहीं करना, उसने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन की बात करी, उसने एनर्जी की बात नहीं करी कि energy of kinetic energy of electron, ये बात नहीं करा, उसे नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन का डायरेक्ट रिलेशन है इंटेंसिटी ऑफ फोटॉन, तो correct answer option number A हो जाएगा। एमसीक्यू नंबर 14 के बाद MCQ number 15, photocell is a device which converts dash. तो बेटा फोटोसेल का काम क्या है? फोटोसेल काम करता है आपकी लाइट एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करना। जो सोलर सेल होता है, फोटोसेल बोलो या सोलर सेल बोलो, एक ही बात है। सोलर सेल भी क्या काम करता है कि आपकी सन एनर्जी, यानी सन की लाइट को, लाइट एनर्जी को कन्वर्ट करता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। तो correct answer option number D हो गया।
एमसीक्यू नंबर 15 के बाद MCQ number 16, photon is the name given to dash. तो बेटा फोटॉन जो है ना ही कोई इलेक्ट्रॉन है, ना ही कोई प्रोटॉन है, ना ही पॉजिट्रॉन है, बल्कि क्वांटम ऑफ रेडिएशन एनर्जी याद है ना, फोटॉन का नाम रखा होगा स्मॉल एनर्जी पैकेट्स, इस तरह की डेफिनेशन आपने मैट्रिक क्लास में भी पढ़ी है। स्मॉल एनर्जी पैकेट्स होते हैं जिसको आप क्वांटा बोलते हो, और इसका नाम आपने रखा था कि ये कहलाता है मेरे पास कौन, फोटॉन कहलाता है। तो क्वांटम थ्योरी ऑफ लाइट में चैप्टर नंबर 15 में मौजूद है। एमसीक्यू नंबर 16 के बाद MCQ number 17, the study of photoelectric effect is useful for understanding dash. तो बेटा आपकी photoelectric Effect जो जिस चीज को एक्सप्लेन किया आइंस्टाइन ने वो था quantum nature of light. Option number C, option number sorry option number A इसका करेक्ट जवाब है, क्वांटम नेचर ऑफ लाइट, जिसको आइंस्टाइन ने अपनी थ्योरी में एक्सप्लेन किया था। एमसीक्यू नंबर 17 के बाद MCQ number 18, the phenomena of photoelectric effect demonstrate that the nature of light is dash. तो करेक्ट आंसर इसका बेटा पार्टिकल है, यानी photoelectric Effect ने जिस चीज को एक्सप्लेन किया वो पार्टिकल नेचर ऑफ लाइट है। Correct answer option number B. अब ये डिफरेंट डिफरेंट तरीके हैं, जैसे कॉम्पटन इफेक्ट ने वेव नेचर को प्रूव किया, ये बात आप लोगों ने पढ़ी होगी, मैं लिख भी देता हूँ इसको। मतलब कॉम्पटन इफेक्ट ने डुअल नेचर को प्रूव किया था, वेव नेचर भी और पार्टिकल नेचर भी। कॉम्पटन इफेक्ट के एमसीक्यूज में आप पढ़ेंगे कि कॉम्पटन इफेक्ट ने डुअल नेचर को प्रूव किया था, जबकि photoelectric Effect ने उसके पार्टिकल नेचर को प्रूव किया। करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर बी यानी पार्टिकल। एमसीक्यू नंबर 19, एमसीक्यू नंबर 19 में आपसे कहा increasing the intensity of source of light the number of photons या नंबर ऑफ फोटो इलेक्ट्रॉन्स इंक्रीजेज। अभी पढ़ाया ना थोड़ी देर पहले मैंने रिलेशन पढ़ाया, ये लिखा हुआ कि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन का इंटेंसिटी ऑफ फोटॉन से डायरेक्ट रिलेशन है। जितनी ज्यादा आप इंटेंसिटी बढ़ाओगे लाइट की, फोटॉन की, उतने ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स बढ़ेंगे। तो करेक्ट आंसर मुझे मिल गया option number A. MCQ number 20, the unit of Planck's constant correspond to dash. तो बेटा प्लैंक्स कांस्टेंट की पहले तो वैल्यू मैं आपको बताऊं। प्लैंक्स कांस्टेंट की वैल्यू होती है 6.63 एक्सपोनेंशियल माइनस थर्टी फोर और इसका यूनिट होता है जूल सेकेंड। अब उसने कहा इसका जो यूनिट है किसके कॉरेस्पॉन्ड है, किसके बराबर है। बेटा ये जो यूनिट नजर आ रहा है ये एग्जैक्टली सेम यूनिट किस चीज का होता है। तो बेटा ये जो यूनिट है मेरे पास जूल सेकेंड, ये यूनिट होता है मेरे पास एंगुलर मोमेंटम का। एंगुलर मोमेंटम का भी यूनिट होता है मेरे पास जूल सेकेंड। एंगुलर मोमेंटम आप लोगों ने फर्स्ट ईयर Physics में पढ़ा है तो शायद इसका यूनिट आप लोग भूल गए हो, लेकिन एंगुलर मोमेंटम का भी जो यूनिट होता है बेटा मेरे पास वो क्या होता है, जूल सेकेंड होता है। करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। एमसीक्यू नंबर 20 के बाद आगे बढ़ते हैं MCQ number 21, range of wavelength of visible light. अभी थोड़ी देर पहले मैंने वेवलेंथ ऑफ विजिबल लाइट की रेंज भी बताई थी। बेटा इसकी रेंज होती है 4000 एंगस्ट्रॉम से 7000 एंगस्ट्रॉम। अच्छा, आमतौर पे नैनोमीटर में भी लिखी जाती है, तो यही वेवलेंथ नैनोमीटर में लिखोगे तो 400 नैनोमीटर से लेकर 700 नैनोमीटर में, तो गलती नहीं करना। एंगस्ट्रॉम में लिखोगे तो 4000 है, नैनोमीटर में लिखोगे तो 400 से 700 है, और सिर्फ मीटर में लिखोगे तो मीटर में ऐसे लिखते हैं 4 एक्सपोनेंशियल माइनस सेवन मीटर से लेकर seven exponential minus seven metre. तो ये तीन तरह की रेंज है। एंगस्ट्रॉम में आमतौर पे एंगस्ट्रॉम में लेते हो, एंगस्ट्रॉम में नहीं लेते तो नैनोमीटर में लेते हो, नैनोमीटर में भी नहीं होता तो फिर आप मीटर में कंसिडर करते हो। एमसीक्यू नंबर 22 में आपसे कहा wave theory of light is unable to prove, wave theory की इस बात को प्रूव नहीं कर पा रही थी। बेटा वेव थ्योरी जो है photoelectric Effect को प्रूव नहीं कर पा रही थी क्योंकि वेव थ्योरी बोल रही थी कि लाइट जो है वो पार्टिकल नहीं हो सकती। उसने खुद थ्योरी का नाम नजर आ रहा है, खुद थ्योरी का नाम क्या नजर आ रहा है, वेव थ्योरी, के लाइट जो है वेव है, जबकि पार्टिकल को प्रूव नहीं कर पा रही। और photoelectric Effect ने इस बात को प्रूव किया कि आपकी जो लाइट है वो एक्ट करती है एज अ पार्टिकल। ये काफी डेप्थ में मैंने आपको बात समझाई हुई है, लेक्चर मैंने आपको पढ़ाया है, ये आपके नोट्स में भी लिखा हुआ है, तो मैं ज्यादा डेप्थ में तो नहीं आ रहा क्योंकि मैं इस वक्त एमसीक्यू सॉल्व कर रहा हूँ, तो एमसीक्यू के हिसाब से बता रहा हूँ कि भाई wave theory is unable to prove photoelectric Effect, क्योंकि photoelectric Effect प्रूव कर रहा, को जो प्रूव किया है वो पार्टिकल बेसिस ऑफ लाइट की वजह से प्रूव किया गया। एमसीक्यू नंबर 22 के बाद MCQ number 23, photoelectric Effect can not produce by non metallic surface because. अब देखो करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए, क्योंकि उसने बोला non metallic surface, non metallic surface का मतलब जो मेटल्स नहीं है, और जो मेटल्स नहीं होते हैं आमतौर पे वो इंसुलेटर के तौर पे एक्ट करते हैं, और इंसुलेटर में बेटा कोई फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं होते, they have not free electron. तो करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। यानी photoelectric Effect के लिए आमतौर पे आप मेटेलिक सरफेस को ही यूज करते हो। इसके बाद लास्ट के टू एमसीक्यूज मुझे नजर आ रहे हैं, एमसीक्यू नंबर 24, 25। एमसीक्यू नंबर 24 देखते हैं। एमसीक्यू नंबर 24 में आपसे कहा the photoelectric emission take place if dash. तो बेटा याद रखना photoelectric Effect उसी सूरत में होगा अगर आपकी एनर्जी वर्क फंक्शन से ज्यादा है, क्योंकि याद है ना वर्क फंक्शन क्या था, वर्क फंक्शन था इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए कम से कम जो एनर्जी चाहिए। सपोज करो इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए एनर्जी चाहिए 10 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, मैंने एनर्जी दी 5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, तो photoelectric Effect नहीं होगा। तो इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए कम से कम जो एनर्जी चाहिए वो उससे ज्यादा हो। मैं अगर 15 इलेक्ट्रॉन वोल्ट दूंगा इसका मतलब photoelectric Effect हो जाएगा। अब एनर्जी को बेटा आप किससे लिखते हो, एनर्जी को लिख के दिखाऊं, एनर्जी को लिखते हो आप एच म्यू से और वर्क फंक्शन को लिखते हो फाई नॉट से। तो ये इसकी कंडीशन बनती है, यानी आपकी जो एनर्जी है वो वर्क फंक्शन से ज्यादा होनी चाहिए। Correct answer option number B नजर आ रहा है, यानी H mu is greater than work function, यानी आपकी एनर्जी वर्क फंक्शन से ज्यादा हो। एमसीक्यू नंबर 24 के बाद MCQ number 25, in the phenomena of the photoelectric Effect if the frequency of the incident radiation is increase, फिर वही बात भाई, एनर्जी का फॉर्मूला है E is equal to H mu. अब अगर आप मुझे बताओ, अगर आप फ्रिक्वेंसी बढ़ाओगे तो एनर्जी बढ़ेगी, एनर्जी बढ़ेगी तो काइनेटिक एनर्जी भी बढ़ जाएगी, काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएगी। लेकिन उसने कहा क्या, the required stopping potential is dash. ये बात आप थोड़े डेप्थ में आपको समझनी है, मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ।
आपके पास एक मेटल था, आपने इसके ऊपर फोटोन को स्ट्राइक किया, फोटोन स्ट्राइक किया, यहाँ से इलेक्ट्रॉन निकले। अब ये इलेक्ट्रॉन मूव करते हुए जा रहे हैं। बेटा इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कौन सा होता है? तो आप बोलेंगे सर इलेक्ट्रॉन पे चार्ज होता है नेगेटिव। अब मुझे अगर इसको रोकना है, इलेक्ट्रॉन को स्टॉप करना है, अगर मैंने यहाँ पे पॉजिटिव दिखाया तो पॉजिटिव तो नेगेटिव को क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा। तो मैं यहाँ पॉजिटिव एनोड नहीं बनाऊंगा बल्कि यहाँ पे कैथोड बनाऊंगा। अब ये नेगेटिव इस नेगेटिव को क्या करेगा, रोकेगा, अपोज करेगा। यानी मैंने इसको नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट कर दिया। अब इस इलेक्ट्रॉन को रोकने के लिए जो पोटेंशियल चाहिए, ये पोटेंशियल कहलाता है मेरे पास स्टॉपिंग पोटेंशियल। क्या कहलाता है? Stopping potential. Stopping potential क्या है? To stop fast moving electron, to stop fast moving electron. Fast moving electron को रोकने के लिए जो आपको पोटेंशियल चाहिए वो स्टॉपिंग पोटेंशियल है। अब आप देखो कॉमन सेंस की बात है, अब आप अगर फ्रिक्वेंसी बढ़ा रहे हो तो एनर्जी बढ़ रही है, एनर्जी बढ़ाने का मतलब काइनेटिक एनर्जी बढ़ी, काइनेटिक एनर्जी का मतलब वो आप तेजी से मूव करें, तो जितना ज्यादा तेजी से मूव करेंगे उतना ज्यादा आपको पोटेंशियल चाहिए, यानी उसका स्टॉपिंग पोटेंशियल भी क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, यानी इंक्रीज हो जाएगा। तो करेक्ट आंसर मुझे नजर आ रहा है ऑप्शन नंबर ए। यहाँ पहुंच के एमसीक्यूज तो आपके कंप्लीट हो गए, एमसीक्यूज वाइंड अप हो गए photoelectric Effect के, लेकिन एक एमसीक्यू मेरे जहन में आ रहा है जो मैं एमसीक्यू आपसे शेयर कर रहा हूँ, हो सकता है पेपर में ये एमसीक्यू आपसे पूछ ले तो आपको आना चाहिए। तो एमसीक्यू शेयर करते हैं आपसे। देखो आप लोगों ने कुछ मेन बातें पढ़ ली, एक आपने पढ़ लिया थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी, इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए कम से कम जो फ्रिक्वेंसी है इसको म्यू नॉट से लिख रहे हैं। फिर आपने पढ़ा वर्क फंक्शन, इसको लिखते हो फाई नॉट से। फिर आपने पढ़ा थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी, वर्क फंक्शन, अभी अभी मैंने पढ़ा है स्टॉपिंग पोटेंशियल। स्टॉपिंग पोटेंशियल को लिखते हो we not से, ये भी मैंने आपको सिखा दिया। अब मैं चौथी चीज आपको सिखाना चाह रहा हूँ जिसका एमसीक्यूज में जिक्र नहीं हुआ लेकिन इंपॉर्टेंट बात है, और ये कहलाता है मेरे पास कट ऑफ वेवलेंथ कहला रहा है, इसको लिखते हैं lambda cut off, cut off wavelength. अब ये कट ऑफ वेवलेंथ कैसे आता है, क्या है, जरा इस बात को देखते हैं। बेटा म्यू का फॉर्मूला होता है mu is equal to C upon lambda, mu का फॉर्मूला सी अपॉन लैम्डा। अब अगर ये म्यू नॉट होगा तो ये बन जाता है लैम्डा कट ऑफ, क्योंकि म्यू नॉट का मतलब, अच्छा म्यू नॉट का मतलब है थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी, ये नजर आ रहा है ना म्यू नॉट, मैं लिख भी देता हूँ बेटा, म्यू नॉट का मतलब यहाँ पे है थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी। और थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी क्या है, तो आप बोलेंगे सर थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी का मतलब होता है कम से कम फ्रिक्वेंसी, यानी थ्रेशोल्ड का मतलब कम से कम इतनी चाहिए, इससे कम होगी तो Photoelectric Effect नहीं होगा, यानी थ्रेशोल्ड का मतलब होता है कम से कम फ्रिक्वेंसी। अब फ्रिक्वेंसी और वेवलेंथ का आपस में रिलेशन इनवर्स है, अब वो अगर आपसे बात कर रहा है फ्रिक्वेंसी की, यानी फ्रिक्वेंसी कम से कम तो वेवलेंथ ज्यादा से ज्यादा। पहले इस बात को जरा याद करो कि भाई फ्रिक्वेंसी और वेवलेंथ का आपस में रिलेशन इनवर्स है। अब वो आपसे बोल रहा है फ्रिक्वेंसी कम से कम तो वेवलेंथ ज्यादा से ज्यादा, ज्यादा से ज्यादा इतनी हो सकती है वेवलेंथ। अब मैं आपसे बोलूं, एक एमसीक्यू में आपसे पूछूं कि बताइए मेरे पास एक मेटल है, इसके लैम्डा कट ऑफ की वैल्यू है, इसके लैम्डा कट ऑफ की वैल्यू है मेरे पास 4000 एंगस्ट्रॉम। कितना कहा? 4000, यानी लैम्डा कट ऑफ की वैल्यू है मेरे पास 4000 एंगस्ट्रॉम। अब मैंने जो वेवलेंथ यूज करी इसके लिए, मैंने वो यूज करी 5000 एंगस्ट्रॉम। बताइए Photoelectric Effect होगा या नहीं होगा? मैं आपसे अगर पूछूं ना कि भाई होगा या नहीं होगा, अब आप देखो खुद बात पे गौर करो, अल्फाज पे गौर करो। आपने बताया लैम्डा कट ऑफ की वैल्यू, लैम्डा कट ऑफ का मतलब ज्यादा से ज्यादा इतनी वैल्यू हो सकती है, कट ऑफ, कट ऑफ होता है ना, कट कर दो बस, कट इतना काफी है बस, मतलब कट ऑफ वैल्यू बता रहा है आपको 4000 एंगस्ट्रॉम, ज्यादा से ज्यादा इतनी हो सकती है, जबकि मैंने कितनी यूज करी, मैंने यूज करी 5000। इसका मतलब Photoelectric Effect नहीं होगा, इलेक्ट्रॉन बाहर ही नहीं आएंगे, क्योंकि ज्यादा से ज्यादा जो वेवलेंथ हो सकती है वो 4000 हो सकती है। तो ये एमसीक्यू मेरे पास इससे रिलेटेड आया नहीं था तो मैंने आपसे शेयर कर दिया कि भाई 5000 पे नहीं होगा। लेकिन अगर मैं वेव यूज कर दूं 3000 की, अगर मैं वेवलेंथ यूज करूं 3000 एंगस्ट्रॉम, तो इस सूरत में तो Photoelectric Effect हो जाएगा, लेकिन अगर 5000 यूज करूंगा तो Photoelectric Effect नहीं होगा। तो यहाँ पहुंच के एमसीक्यूज मजीद क्लियर हुए। लेक्चर को वाइंड अप करते हैं, इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में इससे आगे से बात करेंगे। तमाम लोग अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज।